नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। लोकसभा चुनाव को लेकर के सरगर्मियां तेज हो चुकी हैं। सभी चैनल अपना अपना सर्वे करने में लगे हुए हैं कि आखिरकार रिजल्ट क्या रहेगा। ज्यादातर सर्वे की बात करूं तो जो सैटेलाइट चैनल हैं उनके सर्वे अधिकतर आ ही चुके हैं, जिन्होंने ये घोषित कर दिया कि आएंगे तो मोदी जी ही। लेकिन अब मैं बात करने वाला हूं उन लोगों की जो धुर विरोधी माने जाते हैं मोदी के और BJP के। जी हां, एक नाम इनमें से जाना माना पत्रकार है करण थापर। आप देखेंगे कई बार वो the wire पर किस तरह की बातें बोलते हैं, कई बार कंट्रोवर्सी में उनका नाम भी आता है। करण थापर अपने शो में उनके एक वक्ता हैं और वो बोल रहे हैं कि इस बार भारतीय जनता पार्टी 303 सीटें अपने बल पर लाएगी। कुल मिलाकर अगर NDA की बात करें तो 350 सीटें आ सकती हैं, यानी कम करके ही सही, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के कट्टर विरोधी और मोदी के धुर विरोधी माने जाने वाले करण थापर शो में यदि समझ लीजिए कि वो 303 BJP को दे रहे हैं और ये शब्द बोला जा रहा है कि क्लीन स्वीप BJP कर रही है, तो रिजल्ट आप समझ लीजिए क्या होगा। हालांकि अभी चुनावी माहौल बनना तय है, अभी कुछ मुद्दे आने बाकी हैं, अभी जिस तरह के षड्यंत्र चल रहे हैं उनको भुलाना बाकी है। आज का क्या रिजल्ट होगा, आज इस पर बात करें तो कुछ चैनलों ने इसको लेकर के बात की है। आज तक जैसे चैनल ने भी इसका सर्वे किया है और उनके अनुसार भी जैसा मैंने कहा ये तय कर दिया है। मतलब सर्वे कहां बोलेंगे, पब्लिक की बात ही दिखाएंगे। और पब्लिक क्या कह रही है, पब्लिक की अगर मैं बात कर दूं तो अगर हम दक्षिण के कुछ राज्यों की बात छोड़ दें तो ज्यादातर में तो मोदी ही मोदी है। और दक्षिण के बारे में जिस तरह के ये सर्वे करने वाले लोग हैं, मेरा दावा है चाहे वो करण थापर हो, फिर चाहे वो आज तक के चैनल के कोई बड़े-बड़े पत्रकार हो, अभी तक दक्षिण के लोगों का मूड भांपने में कहीं ना कहीं वो सफल नहीं हो पाए हैं। जिस दिन चुनाव का रिजल्ट आएगा, मेरी बात लिख लीजिए, वहां भी चमत्कारिक रिजल्ट आएंगे। हालांकि जो सर्वे कह रहे हैं मैं उसको ये नहीं कहता हूं क्योंकि उन्होंने किसके आधार पे वो सर्वे किया है, उनका अपना एक तंत्र है। मेरा व्यक्तिगत लोगों से बातचीत है, लोगों के मन में क्या चल रहा है, पूरे भारत के ऐसे मेरे संगी साथी लोग हैं, उनसे जब मैं पूछता हूं उसके आधार पर मैं अपना सर्वे बता रहा हूं। कल क्या होगा वो बता दूं और आज क्या होगा वो भी मैं बता रहा हूं। मेरे हिसाब से तो आज अगर चुनाव होता है अभी तो भारतीय जनता पार्टी साढ़े तीन सौ सीट ला सकती है। NDA की बात करें तो इसमें पचास और जुड़ जाएंगी तो चार सौ के लगभग हो जाएगा। हां, आने वाले समय में यदि कोई बहुत बड़े षड्यंत्र सफल नहीं हुए, क्योंकि षड्यंत्र करने में लोग लगे हुए हैं, जैसे कुछ किसान आंदोलन आप देख रहे हैं, कभी जो है आप देखते हैं कि ट्रकों की हड़ताल हो जाती है अचानक, कभी आप देखते हैं कि बेरोजगारी का मुद्दा आ जाता है, कभी ओल्ड पेंशन योजना का मुद्दा आ जाता है, बाद में पता चलता है कि इनके पीछे विदेशी ताकतें हैं, कहीं ना कहीं राजनीतिक दलों का हित तो छुपा ही हुआ है। ये षड्यंत्र अगर कोई ऐसे सफल ना हुए और जिस तरह से अभी किसान आंदोलन को पीछे किया गया है, हालांकि अभी मामला पूरी तरह क्लियर नहीं हुआ है, तब यह परिवर्तन होना बहुत मुश्किल है। हां, इसके उलट अगर Modi जी का जादू चला, यह आंकड़ा 50 के करीब और बढ़ सकता है, यानी भारतीय जनता पार्टी 350 मिनिमम, 375 तक भी पहुंच सकती है, 400 का आंकड़ा पार NDA कर सकता है। लेकिन चलिए, अगर मैं आज के सर्वे की बात करूं तो मैं आपको बताता हूं, उन्होंने कहा कि जिस तरह का आज का सर्वे है, अगर मैं बात करें तो वो कहते हैं Congress अपना सबसे अच्छा प्रदर्शन इस बार करने वाली है। 2014 की बात करें तो आपको याद होगा 2014 में Congress 44 सीटें प्राप्त कर पाई थी, 19 में बावन, और इस बार के जो सर्वे करने वाले लोग हैं वो कह रहे हैं कि Congress 71 सीट जीत पाएगी। अब ये किस हिसाब से आकलन कर रहे हैं मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे पास तो जो जानकारी है वो आज की Rahul Gandhi की यात्रा की बात कर रहे हैं, आज का मुसलमान वोटरों का झुकाव Congress की तरफ देखकर बात कर रहे हैं। ये बात ठीक है कि मुसलमान का वोट अभी तक Congress की तरफ झुकता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन ये राज्य तो राज्य वेरी करेगा। और आपको ये बता दूं कि कोई ऑप्शन नहीं है, अभी आप देखेंगे कि ये माहौल बदलेगा जैसा कि मैंने कहा। लेकिन चलिए आज की, आज के अगर हिसाब से मान लें तो ये Congress को इकहत्तर सीटें दे रहे हैं, जबकि मेरा दावा है कि Congress 50 का आंकड़ा पार नहीं कर पाएगी। आज भी अगर चुनाव करा लो तो Rahul Gandhi की यात्राओं को कोई असर नहीं है। ये मीडिया में बनाया जा रहा है एक परसेप्शन है कि भाई Rahul Gandhi की यात्रा यात्रा वो जिस तरह की बातें करता है, लोग भीड़ देखने भले ही इकट्ठी हो जाए, वो सब क्या होता है मैं कह नहीं सकता। लेकिन चलिए अगर मान लेते हैं Congress इकहत्तर सीटें आज ला रही है, अप्रैल महीने में जब माहौल बनेगा, चुनाव का माहौल मार्च से बनना शुरू होगा, तो यह आंकड़ा घटेगा। NDA को वो बोलते हैं कि साहब NDA को 335, india alliance को एक सौ छियासठ सीटें मिलेंगी। ये बहुत ज्यादा है, ये सौ से आंकड़ा पार नहीं होगा। लेकिन इस सर्वे के हिसाब से जो मैं बता रहा हूं कि अभी आया है, इसके हिसाब से अगर मान लें एक सौ छियासठ NDA को, BJP का वोट प्रतिशत 39.6 और Congress का 18.9, ये अपने आप में बता रहा है कितना बड़ा डिफरेंस आने वाला है। अगर मैं राज्यवार की बात करूं तो इस सर्वे के अनुसार से भारतीय जनता पार्टी की यूपी में 80 सीट में से टोटल में से बहत्तर सीटें आ सकती हैं। यह आकलन मुझे कहीं ना कहीं सही दिखाई दे रहा है। सात सीटें india alliance यानी समाजवादी पार्टी और Congress की मिलकर के, और एक सीट इसमें जो है मुझे लग रहा है कि इसमें मायावती की भी आ सकती हैं, बीएसपी की। बिहार भारतीय जनता पार्टी की बिहार में यानी NDA की बत्तीस और जो लालू जी की पार्टी है आरजेडी और Congress की आठ। झारखंड में BJP की बारह, अदर की दो। वेस्ट बंगाल की बात करें तो वेस्ट बंगाल में आज का आंकड़ा, ये जो सर्वे है बता रहा है कि उन्नीस सीटें BJP की और बाईस सीटें ये TMC को दे रहे हैं। लेकिन मैं इसका उल्टा करना चाह रहा हूं, अगर आज वेस्ट बंगाल की जनता से आप पूछ लें और आज की बात करें तो वहां आज की डेट में भारतीय जनता पार्टी को बयालीस में से पैंतीस सीटें आ जाएंगी।
आज का जो संदेश खाली का मुद्दा चल रहा है, लेकिन चलिए इनका अपना आकलन है। मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की 27 और Congress को दो, छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी को 10, Congress को एक, राजस्थान में 25 की 25 सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, ऐसा चुनावी सर्वे का कहना है। गुजरात की 26 की 26 सीटें BJP जीतेगी। महाराष्ट्र की आपको बता दें 22 सीटें BJP को और 26 वो india alliance को दे रहे हैं। इसी तरह दिल्ली की सात की सात सीटें BJP जीतेगी, ऐसा सर्वे में बताया गया है। तमिलनाडु में BJP का खाता नहीं खुलेगा ऐसा बता रहे हैं, लेकिन मेरी जानकारी जहां तक है अभी कुछ चीजें अंदर अंदर चल रही हैं, आप देखेंगे कुछ नाम नए आने वाले हैं। मेरा आकलन है कि वहां कुछ भी नहीं तो खाता जरूर खुलेगा BJP का और दो सीटें भारतीय जनता पार्टी को वहां मिल सकती है। हरियाणा की बात करें तो हरियाणा में आठ सीटें BJP को, दो Congress की। हिमाचल प्रदेश में चारों की चारों सीटें BJP जीत रही है और कर्नाटक की अगर बात करें तो 24 सीटें भारतीय जनता पार्टी को मिलती हुई इस सर्वे में बताई है, चार Congress या अदर को कह लीजिए। कुल मिलाकर के इस सर्वे के हिसाब से एक बात तो तय है कि आएंगे तो मोदी जी ही। अब जब विरोधी लोग भी इस बात को मान रहे हैं तो इसका असर देख लीजिए कि चुनाव के आते आते क्या पड़ने वाला है। एक बात और कहना चाहता हूं, सर्वे की बात छोड़ दो, अभी चुनाव में काफी दिन है, लेकिन इस वीडियो के माध्यम से मैं देशवासियों से पूछना चाहता हूं कि क्या आपको नहीं लग रहा है कि 2014 के बाद से जो सरकार आई है उस सरकार ने इस देश में कुछ ऐसे काम किए हैं जो 14 के बाद आपने नहीं देखे थे? मैंने तो नहीं देखे थे। इतने बेहतरीन देश के अंदर एक्सप्रेसवे, हाईवेज, ट्रेन, एयरपोर्ट शहर शहर में, और जिस तरह से देश का मान पूरी दुनिया में बढ़ा है, मैंने नहीं देखा था। इतनी ईमानदार सरकार केंद्र में कि करोड़ों अरबों रुपए के प्रोजेक्ट देश में चले, एक भी कहीं भ्रष्टाचार की खबर नहीं है। यह मैंने पहली बार देखा है। बिना रिश्वत दिए नौकरी लगते मैंने पहली बार सुना है। अगर आपको भी लगता है कि 2014 के बाद जो सरकार मोदी जी की काम कर रही है वो देश को आगे बढ़ा रही है और आपका और हमारा मान बढ़ा रही है और देश की तरक्की के लिए काम कर रही है, तब फिर सर्वे की बात नहीं सुननी है, अपने दिल की बात सुने और उसको चुने जो देश को विश्व गुरु बनाने में लगा है, सनातन की पताका फहरा है और हिंदुत्व के मुद्दे पर खुलकर अपने माथे पर भस्म रगड़कर अध्यात्म की भक्ति की तस्वीरें वो केवल खिंचा नहीं रहा है, मीडिया में और सोशल मीडिया में वायरल होती है क्योंकि वो सनातनी हिंदू है। तो अगर आपको लगता है कि ऐसा व्यक्ति ही सत्ता में एक बार फिर से आना चाहिए तो अपनी तैयारी करें और अपने मित्रों की तैयारी कराएं, अपने रिश्तेदारों से चर्चा करें और इन सारे सर्वे को फेल करते हुए मैं तो कहता हूं कि ऐसा सरकार, ऐसा व्यक्ति, ऐसा प्रधानमंत्री सदियों में कभी एक बार आता है। Modi जी को इस बार 400 पार करके ही हम जिताकर प्रधानमंत्री बनाएं तो ही ये हमारी तरफ से उनके गले में एक हार होगा उस काम का, उस सम्मान का जो उन्होंने किया है। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वंदे मातरम।